नमस्कार, Kalpana Chaubey Recipes में आपका स्वागत है। आज मैं आम का अचार बना रही हूँ। अचार बनाने में इस साल थोड़ी देर हो गई। देखते ही देखते बरसात का मौसम भी आ गया और आज तो अच्छी खासी बारिश भी हो रही है। ये 2 केजी खट्टा वाला आम है। जहाँ से मैं ये आम खरीदी हूँ वहीं से कटवा भी ली हूँ। मार्केट में आम कटता है तो ये ऊपर वाला हिस्सा रह जाता है, इसे कट करके निकाल देंगे। आम के अंदर का बीज भी रह जाता है, उसे भी हटा लेंगे। घर पे आम को अच्छी तरह से काट छाट कर लेंगे। आम को घर पर भी काट सकते हैं, लेकिन मेहनत ज़्यादा हो जाएगा। आम के ऊपर वाला कट कर ली हूँ और इसका बीज भी हटा ली हूँ। अब इसे पानी से 2 से 3 बार अच्छी तरह से धो लेंगे। आम का अचार डालने के लिए धूप की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ये अचार 10 मिनट में बनके तैयार होने वाला है और ये 5 साल क्या 10 साल तक ख़राब नहीं होगा। किसी भी अचार को गीले हाथ या गीले चम्मच से नहीं निकालना चाहिए। इसे हमेशा सूखे जगह पे ही रखें, सीलन वाली जगह पे ना रखें। अब इसे एक छन्नी में निकाल लेंगे और एक साफ कपड़े पे फैन के नीचे ही सुखा लेंगे। पंखे के नीचे ये 4 से 5 घंटे में अच्छी तरह से सूख जाता है। इसे इतना सुखाना है कि बस आम का पानी सूख जाए। ज़्यादा देर छोड़ देंगे पंखे के नीचे तो आम सिकुड़ जाएगा। और अगर धूप है तो धूप में सुखा लेंगे 2 से 3 घंटे के लिए। अगर धूप में सुखा रहे हैं तो थोड़ा ध्यान देना होगा कि आम ज़्यादा न सूख जाए। जब तक आम सूख रहा है तब तक मैं अचार के मसाले तैयार कर लेती हूँ। सबसे पहले अचार में डालने के लिए तेल गरम कर लेंगे। ये सरसों का तेल है। अचार में तो सरसों का तेल ही पड़ता है। इसे धुआं आने तक गरम कर लेंगे। अचार में डालने वाला तेल इसलिए गरम करते हैं कि तेल में भी थोड़ी बहुत नमी रहती है। तेल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है, अब गैस ऑफ कर देंगे। अब एक पैन में डाल रही हूँ 20 ग्राम मेथी, 20 ग्राम सौंफ, 20 ग्राम जीरा और 50 ग्राम साबुत धनिया। अब इसे थोड़ा-थोड़ा भून लेंगे। ज़्यादा नहीं भूनेंगे इसे, नहीं तो ये जल जाएगा। अब ये भून गया है, गैस ऑफ कर देंगे। गैस ऑफ करने के बाद 20 ग्राम काली मिर्च डाल रही हूँ। काली मिर्च को भूनना नहीं है, बस इसे थोड़ा सा मैं गर्म कर ले रही हूँ, क्योंकि बरसात के मौसम में सभी चीज़ें नम हो जाती हैं। अब इसे ठंडा करने के लिए एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। अब इसी पैन में लाल मिर्च को भी थोड़ा सा गर्म कर लेंगे। 2 बूंद तेल डालकर लाल मिर्च को जब भूनते हैं तो खांसी और छींकें नहीं आती हैं। लाल मिर्च को भी ज़्यादा नहीं भूनना है, बस थोड़ा सा गर्म कर लेंगे। वज़न में ये 60 ग्राम है। इसे भी एक प्लेट में निकाल देती हूँ ताकि ये ठंडा हो जाए।
ये मसाला अब ठंडा हो गया है। इसे मिक्सर की जार में दरदरा पीस लेंगे। बारीक नहीं पीसना है इसे, क्योंकि अचार में बारीक पीसा हुआ मसाला अच्छा नहीं लगता। इस तरह का दरदरा पीसना है थोड़ा, बिल्कुल ऐसा ही। अचार में मार्केट का ख़रीदा हुआ लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन घर का पीसा हुआ मिर्च एकदम ताज़ा और फ्रेश रहता है। लाल मिर्च पाउडर अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। अब एक गरम पैन में डाल रही हूँ तीस ग्राम सौंफ और बीस ग्राम अजवाइन। इसे भूनना बिल्कुल भी नहीं है, इसे सिर्फ मैं गरम कर रही हूँ। इसे पीसना नहीं है, ये सौंफ अजवाइन अचार में खड़ा ही डलेगा। और ये बीस ग्राम कलौंजी है, इसे भी थोड़ा सा गरम कर लेंगे। अब इसी में डाल देंगे राई की दाल। वज़न में ये 200 ग्राम है। इन सभी मसालों को गरम करने के लिए पहले पैन को मैं गरम कर ली हूँ और फिर गैस ऑफ कर दी हूँ। इसे भी थोड़ा सा गरम कर लेंगे। अचार में सभी मसालों को थोड़ा-थोड़ा गरम करके ही डालना चाहिए, क्योंकि मौसम कोई भी हो, नमी थोड़ी बहुत हो ही जाती है। अब इसी में जो मसाला पीस कर रखी थी वो भी मिला लेंगे। लाल मिर्च पाउडर भी डाल देंगे इसी में। इन सबको अच्छी तरह से मिला लेंगे। मसाले तैयार हो गए, इसे साइड में रख देती हूँ। और ये आम भी सूख गया है, पानी इसका बिल्कुल अच्छी तरह से सूख गया है और आम भी एकदम फ्रेश दिख रहा है। सबसे पहले डालेंगे इसमें नमक और हल्दी पाउडर। दो किलो आम के हिसाब से 250 ग्राम नमक और करीब 80 ग्राम हल्दी पाउडर। मैं मसाला थोड़ा ज़्यादा ही बनाती हूँ, क्योंकि ज़्यादा मसाले वाला अचार बहुत स्वादिष्ट लगता है। नमक और हल्दी पाउडर को अच्छी तरह से मिला लेंगे और जो मसाला तैयार करके रखी हूँ वो भी इसी टाइम पे इसमें डाल देंगे और इसे भी मिला लेंगे। इस आम के अचार को और ज़्यादा स्वादिष्ट बनाने के लिए मैं ले ली हूँ थोड़े से हरी इलायची, लौंग और ये दालचीनी। इसे तवे पे हल्का सा सूखा ही रोस्ट कर लेंगे और फिर इसे कूट लेंगे। इस मसाले से अचार में अच्छा फ्लेवर आता है। इसे बारीक पीसना नहीं है, इसे बारीक कूटना है। इलायची के छिलके को चाय की पत्ती के डब्बे में डाल सकते हैं। इसे और एक बार कूट लेंगे। अब ये बारीक हो गया है। ये सरसों का तेल जो गरम करके रखी थी, अब बहुत हल्का सा गरम है। हल्के से गरम तेल में ही इस मसाले को डालना है और एक बड़ा चम्मच हींग, ये भी इसी तेल में डाल देंगे इसी टाइम पे। हींग और मसाले को तेल में अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब ये तेल बिल्कुल ठंडा हो गया है। तेल को ठंडा करके ही अचार में डालते हैं। तीन से चार कलछी तेल अभी डाल दूँगी। तेल डालने के बाद फिर इसे अच्छी तरह से एक बार और मिला लेंगे। बचे हुए तेल को हम बाद में डालेंगे। अब इसमें सारे मसाले पड़ गए।
अब इसे हमें शीशे की जार में भरना है। शीशे की जार में अचार रखने के पहले जार के अंदर हींग के धुएँ का एक लेयर बनाना है। इसके लिए एक गरम तवे पे एक चौथाई चम्मच हींग डाल देंगे और तवा गरम होगा तो जार के अंदर हींग का धुआँ इस तरह से जाएगा। इस तरह से जार के अंदर हींग के धुएँ का एक लेयर बन जाएगा और जार से बहुत अच्छी खुशबू आती है हींग की। जार में हींग का धुआँ डालने के बाद फटाफट अचार को जार में भर लेंगे। ऐसा करने से अचार हमेशा खुशबूदार और फ्रेश रहता है और जब भी अचार का ढक्कन खोलते हैं तो बहुत अच्छी खुशबू आती है। अब ऊपर से बचे हुए तेल को इसमें डाल देंगे और ढक्कन लगाकर कहीं सूखे जगह पे रख देंगे। धूप में अचार कभी मैं रखती नहीं हूँ। अगर आपको जल्दी से पकाना है तो दो चार दिन धूप में रख सकते हैं, नहीं तो धूप में रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। धूप में रखने से अचार काला पड़ जाता है। ये स्पेचुला के पीछे वाली पतली डंडी है और इससे अचार को आसानी से हिला सकते हैं। इसे बार बार चलाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आठ से दस दिनों में एक दो बार चला लें। लंबे समय तक अचार को स्टोर करने के लिए शीशे का जार ही सही रहता है। अगर अचार तेल में डूबा हो तो ये कभी ख़राब नहीं होता। ये आम के अचार बनाने की विधि आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।